Hello all, welcome to Success Journey. GPSC GWSSB Assistant Engineer Civil के लास्ट पार्ट में आप सभी का स्वागत है। इस पार्ट में हम 275 से लेकर 300 क्वेश्चन तक कंप्लीट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि क्वेश्चन को देखते हैं। 276 276 question, the quantity of sludge with 95% moisture will be that of the 90% moisture for the same volume of solid. इसमें आपको 95% मॉइस्चर दिया हुआ है, 90% मॉइस्चर दिया हुआ है, तो कह रहे कितना परसेंट स्लज की क्वांटिटी में क्या फ़र्क पड़ जाएगा। वैसे तो सिंपली निकाल सकते हैं हम लोग, इसमें 5% स्लज है, इसमें 10% स्लज है, तो ट्वाइस है। बट अगर आपको वॉल्यूम इंडिविजुअली गिवन है तो आप कैसे निकाल सकते हो वो भी देख लीजिए। फार्मूला इसके लिए क्या होता है, V one into hundred minus P one is equal to V two into hundred minus P two. इस तरह से अगर वॉल्यूम भी डिफरेंट डिफरेंट दिया हो तो आप यहाँ पे पी वन क्या है पहले का परसेंटेज, पी टू क्या है दूसरे का परसेंटेज, और दूसरे का वॉल्यूम दिया होता कि वॉल्यूम कितना है स्लज का, तो आप यहाँ पे आप यहाँ पे क्या कह रहे हैं फॉर द सेम वॉल्यूम, यहाँ पे वॉल्यूम सेम है इसलिए वी वन वी टू में कोई डिफरेंस नहीं है। <clears throat> तो यहाँ पे सेम वॉल्यूम है, अगर वॉल्यूम अलग दिया होता तो यहाँ पे एक दिया होता वी टू या वी वन, आपको दूसरा निकालना होता, या फिर V one P one given होता, वी टू भी गिवन होता, पी टू पूछता, तो आप यहाँ पे इजीली फाइंड कर सकते हो। ये फॉर्मूला यूज करेंगे हम ऐसे क्वेश्चनों के लिए। आगे चलते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है the extended aeration process. Extended aeration process कब यूज करते हैं, जब सीवेज का सोर्स कम हो, दैट मीन्स अगर हमारे पास सीवेज का सोर्स जो है वो स्मॉल कम्युनिटी से आ रहा हो, उस केस में हम एक्सटेंडेड एरेशन प्रोसेस यूज करते हैं। इसमें हम एरेशन टैंक काफ़ी बड़ा बनाते हैं और स्लज को डाइजेस्ट करने के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, इसके हम देखते हैं फीचर्स क्या क्या होते हैं। सबसे पहले तो इसमें प्राइमरी सेडिमेंटेशन की जरूरत नहीं पड़ती है, तो प्राइमरी सेडिमेंटेशन प्रोसेस इसमें हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं, और स्लज डाइजेशन भी इसके बाद रिक्वायर नहीं होता है। तो टैंक रिमूव हो गया एक तरीके से, तो स्पेस काफ़ी कम हो गया, तो ना ही तो इसमें सेडिमेंटेशन टैंक की रिक्वायरमेंट हुई और ना ही स्लज डाइजेशन करने की जरूरत पड़ी एरेशन टैंक के बाद। ठीक है, तो दो चीज़ की कम रिक्वायरमेंट हुई, बट इसको हम स्मॉल कम्युनिटी सीवेज के लिए ही यूज़ कर सकते हैं, लार्ज के लिए हम यूज़ नहीं कर सकते। नॉर्मली एरेशन टैंक में जो पीरियड होता है वो होता है कन्वेंशनल में 4 to 6 hour normal aeration tank में, लेकिन एक्सटेंडेड एरेशन टैंक में जो रिटेंशन पीरियड होता है वो होता है 12 टू 24 आवर्स, क्योंकि ये टैंक बड़ा होता है और इसमें रिटेंशन भी ज़्यादा रखना पड़ता है ताकि स्लज प्रॉपरली डिस्पोज हो सके। अच्छा, दूसरा कि इसमें ऑर्गेनिक लोडिंग कम रखनी पड़ती है हमें, लो ऑर्गेनिक लोडिंग। इसके फीचर्स कौन कौन से वो देखते हैं हम लोग। ऑर्गेनिक लोडिंग लो, ज़्यादा ऑर्गेनिक का लोड नहीं हो, ऑर्गेनिक लोडिंग लो। दूसरा क्या फीचर है, M L S S high, high M L S S concentration. तीसरा क्या फीचर है? Low F by M ratio. तो lower the F by M ratio, higher will be the disposing capacity. ठीक, इसको हम एक दूसरे नाम से जानते हैं, इसको कहते हैं oxidation ditch. Oxidation ditch. Okay, अब देखते हैं इसमें ऑप्शन क्या क्या है। Higher F by M ratio नहीं, हायर नहीं, इसमें लोअर होता है। लोअर होता तो ये सही होता। High M L S S तो ये सही है। लोअर एरेशन टाइम नहीं, एरेशन टाइम इसमें ज़्यादा होता है। कितना होता है? Twelve to twenty four hour होता है as compare to conventional timing which is four to six hour. Low requirement of air of oxygen नहीं, क्योंकि टैंक बड़ा है तो इसमें एयर रिक्वायरमेंट ज़्यादा होता है, क्योंकि ये लार्ज एयर को कंज्यूम करता है एरेशन के लिए। नेक्स्ट है बेंचिंग इन अ मैन होल। तो सबसे पहले मैन होल देखते हैं। मैन होल क्या होता है? सर्विस करने के लिए किसी भी सीवर लाइन को मैन होल को प्रोवाइड किया जाता है एट सम डिस्टेंस। और भी इसके बहुत सारे लोकेशंस हो सकते हैं, but at some suitable distance manhole is provided to service the sewer line. अब इसके बहुत सारे पार्ट्स हैं, तो इसमें बेंचिंग पार्ट का क्या फंक्शन होता है, चलिए एक बार पिक्टोरियल व्यू में देखते हैं इसको। <clears throat> ये है मैन होल का, मैन होल का एक क्रॉस सेक्शन, ठीक है। इसमें ये प्लान है और ये है बेंचिंग। बेंचिंग क्या होता है कि ये सीवर लाइन है, तो इसमें हम ये स्लोप प्रोवाइड करते हैं और इधर ये यहाँ पे स्लोपिंग होता है और इसमें सीमेंट मोर्टार ऊपर होता है और अंदर सीमेंट कंक्रीट। तो सीमेंट कंक्रीट से नीचे, नीचे साइड से पूरा फिल करते हैं और ऊपर से मोर्टार से इसको कंप्लीट कर देते हैं और यहाँ से सीवर फ्लो करता है। तो आप देख सकते हैं ये तो क्रॉस सेक्शन कट करके दिखाया गया है, अगर आप ओवरऑल देखेंगे तो ऐसा दिखेगा। और ये हो गया टॉप पोर्शन मैन होल का, यहाँ से क्लियरेंस के लिए ढक्कन होता है, यहाँ से उतार के क्लियर करने के लिए वो यहाँ से कोई भी सर्विस करने के लिए यहाँ से आके इसको देख सकता है, ठीक है। तो इसे कहते हैं बेंचिंग। अब क्वेश्चन पे आते हैं। तो benching of manhole is the bottom portion of the manhole. कौन सा पोर्शन होता है? ये बॉटम में आता है यहाँ पे। So this is the bottom portion, so this is called benching. <clears throat> Next है maximum discharge in a sewer is obtained when the depth of flow is this much time of the full depth. इसमें मेरे हिसाब से ये आंसर गलत है, 99 नहीं 95% होनी चाहिए। मैक्सिमम डिस्चार्ज 0.95 डी पे मिलता है और मैक्सिमम वेलोसिटी 0.81 डी पे मिलता है। मैक्सिमम वेलोसिटी अगर पूछता है तो ये, और मैक्सिमम डिस्चार्ज पूछता है तो 0.95 D. Which of the following materials will have the highest non-scouring velocity in the sewer? Highest non-scouring velocity means maximum velocity पूछ रहा है कि जिस वेलोसिटी के बाद इरोड करने लगेगा मटेरियल को, वो वेलोसिटी किसके लिए सबसे ज़्यादा होती है। तो चलिए हम देखते हैं एक बार।
अच्छा एक मिनट, ये कुछ वैल्यूज़ हैं जो कि सीवर के लिए है, मैन होल्स के लिए, ये भी कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैंने इसलिए यहाँ पे इसको डिस्प्ले कर दिया। ये I S one seven four two से लिया गया है, ये वैल्यूज़ आप देख सकते हैं। चलते हैं लिमिटिंग वेलोसिटी पे। तो आप इसमें देख सकते हैं हर एक सीवर टाइप के लिए, हर एक सीवर टाइप के लिए यहाँ पे वेलोसिटी गिवन है। विट्रीफाइड टाइल्स के लिए कितना गिवन है, 4.5 टू 5.5, तो 4.5 टू 5.5 होता है इसके लिए वेलोसिटी, इसमें मीटर पर सेकेंड में। दूसरा कास्ट आयरन के लिए 3.5 टू 4.5, 3.5 to 4.5। Cement concrete, cement concrete 2.5 to 3, 2.5 to 3 और अर्दन मटेरियल, अर्दन मटेरियल के लिए 0.6 टू 1.2, ठीक है। तो we can see that vitrified tiles will allow the highest non-scouring velocity. With reference to the plume behavior, which of the following statement is correct for fanning? Plume किसको बोलते हैं? स्मोक को, जो स्टैक, और जहां से ये प्लूम इमिट होता है उसको बोलते हैं स्टैक, जहां से प्लूम इमिट होता है उसको बोलते हैं स्टैक, और इसके बाद ये प्लूम ऐसे स्मोक ऊपर जाता है इंडस्ट्री से या किसी भी चिमनी से, टावर से, तो यहाँ से स्मोक निकलता है। अब कह रहे हैं कि इसके कई सारे पैटर्न होते हैं depending upon the A L R and E L R, adiabatic lapse rate और इन्वायरमेंटल लैप्स रेट पे डिपेंड करता है कि कौन सा कंडीशन है। तो ये पॉल्यूशन ऊपर चला जाएगा, डिस्पर्स हो जाएगा कम्प्लीटली, या ट्रैप होकर रह जाएगा इन्वर्जन लेयर के बीच में, या फिर ग्राउंड में आके पूरा ट्रैप हो जाएगा। तो किस तरह का बिहेवियर होगा ये इसमें पूछा गया। और इसमें एक स्पेसिफिक पैटर्न के लिए पूछा गया कि फैनिंग कंडीशन जो होती है वो कौन सी कंडीशन होती है। तो चलिए इस सारी कंडीशन को एक बार हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। पहले देखिए, ये पहला है लूपिंग। इसमें सारे प्लूम्स के बारे में यहाँ पे डिस्कस करते हैं। लूपिंग प्लूम कब होता है? जब ई एल आर, जब ई एल आर की वैल्यू ए एल आर से ज़्यादा हो, दैट मीन्स सुपर एडियाबेटिक हो। ई एल आर क्या है? इन्वायरमेंटल लैप्स रेट, मतलब इन्वायरमेंट का टेम्परेचर, एयर का टेम्परेचर किस रेट से ऊपर जाने पे घट रहा है उसको बोलते हैं ई एल आर। और एडियाबेटिक लैप्स रेट मतलब एयर पार्सल का टेम्परेचर किस रेट से ऊपर जाने पे घटता है। तो अगर इन्वायरमेंटल लैप्स रेट ज़्यादा है एडियाबेटिक लैप्स रेट से, तो उसको बोलेंगे सुपर एडियाबेटिक कंडीशन। इस कंडीशन में अनस्टेबल होता है, हाईली अनस्टेबल इन्वायरमेंट होता है, और इस, इस कंडीशन में बहुत ही रैपिड मिक्सिंग होता है, बहुत ही रैपिड मिक्सिंग। अगर ऐसी कंडीशन है तो हमें स्टैक की हाइट बहुत ज़्यादा रखनी पड़ेगी ताकि ये प्रॉपरली डिस्पर्स हो सके पोल्यूशन, जो भी स्मोक बाहर आ रहा है वो, ठीक है। और कैरेक्टर कैसा होता है इसका, आप कैरेक्टर देख सकते हो, इसका कैरेक्टर होता है वेवी, ऐसा कैरेक्टर होता है कैसा? वेवी कैरेक्टर का। दूसरा होता है न्यूट्रल, मतलब A L R is equal to E L R, दोनों बराबर हो तो उस कंडीशन में स्मोक ऊपर की तरफ ही जाएगा, क्योंकि इस स्मोक को एयर पार्सल की तरह कंसिडर किया जाता है, ए एल आर की तरह कंसिडर किया जाता है, क्योंकि ये एक एयर पार्सल है और साइड का जो सराउंडिंग का टेम्परेचर है वो ई एल आर है। इन्वायरमेंट किस तरह से घट रहा है, इन्वायरमेंट का टेम्परेचर किस तरह से, तो न्यूट्रल में क्या होगा, कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ। कोनिंग प्लूम, कोन में क्या होगा, इसमें स्मोक एक कोन की तरफ फॉर्म करेगा, एक कोन की तरह, एक्सपेंडिंग एक्सपेंडिंग लाइक दिस। और ये कब एक्ट होता है, जब सब एडियाबेटिक हो, that means E L R less than A L R हो। जब सब, सब एडियाबेटिक हो तो कोनिंग टाइप का अगर होता है, इसमें एक कोन फॉर्म होता है। फैनिंग, फैनिंग किसमें होता है, तो फैनिंग एक्सट्रीम इन्वर्जन कंडीशन में, एक्सट्रीम इन्वर्जन कंडीशन में फैनिंग आता है। और एक्सट्रीम इन्वर्जन कंडीशन कब होता है, जब टेम्परेचर ऊपर घटने की बजाय बढ़ना शुरू हो जाए, ठीक है, उल्टा, दैट मीन्स टेम्परेचर ऊपर घटने की बजाय अगर टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो जाए तो उसको बोलते हैं इन्वर्जन कंडीशन, और ये ठंडी के टाइम पे होता है। अर्थ ज़्यादा कूल डाउन हो जाए उस कंडीशन में एक्सट्रीम इन्वर्जन हमें देखने को मिलता है। उस केस में क्या होता है, इस फैनिंग, फैनिंग प्लूम के टाइम पे हॉरिजॉन्टल, सिर्फ और सिर्फ ये हॉरिजॉन्टल मूवमेंट पॉसिबल हो पाता है स्मोक का। तो ये प्लूम जो है वो सिर्फ हॉरिजॉन्टल मूव होते हैं, ना ही तो ऊपर जा पाते हैं ना ही नीचे आ पाते हैं। इस केस में भी अगर आपको प्रॉपरली डिस्पर्स करना है तो आपको काफ़ी हाई एयर स्टैक्स यूज़ करने पड़ेंगे। लास्ट में है लुफ्टिंग। लुफ्टिंग में क्या होता है, अब देखिए लुफ्टिंग स्ट्रॉन्ग सुपर एडियाबेटिक, इसमें बहुत ही ज़्यादा सुपर एडियाबेटिक है। सुपर एडियाबेटिक मतलब E L R is greater than A L R, और ये मच मच ग्रेटर देन हो, it is much much greater than. और ये सबसे बेस्ट माना जाता है पॉल्यूशन को डिस्पर्स करने के लिए, क्योंकि ये इन्वर्जन लेयर है, पॉल्यूशन कभी भी या फिर जो स्मोक है या प्लूम है वो इससे नीचे नहीं आता, हमेशा इसके ऊपर ही मेंटेन रहता है, तो ये ग्राउंड पे नहीं आ पाता है जनरली। तो ये कंडीशन सबसे बेस्ट माना जाता है lufting plume. Last one is fumigating plume. Fumigating plume में क्या होता है, ये दो इन्वर्जन लेयर के बीच में, सॉरी ऊपर एक इन्वर्जन लेयर होता है और इन्वर्जन लेयर के ऊपर ये जा ही नहीं पाता है। ये स्टैक से जो भी प्लूम बाहर आएगा वो इन्वर्जन लेयर से नीचे ही रहेगा, हमेशा फंसा हुआ, ठीक है, जिसको बोलेंगे फ्यूमिगेटिंग। इस ये बहुत ही डेंजरस होता है क्योंकि ये अल्टीमेटली ग्राउंड पे सारा का सारा पोल्यूशन आता है और फॉग देखने को मिलता है, जो कि फॉग बहुत लंबे समय तक रह सकता है जब तक ये कंडीशन अटेंड रहेगा। और इसका बहुत ही कॉमन एग्जांपल है, इंग्लैंड में हुआ था, बहुत महीनों तक ये फॉग अर्थ पे रहा था और जो कि विजिबिलिटी को ख़त्म कर दिया, पॉल्यूशन से लोगों को दम घुटने लगा था। And last is trapping plume. Trapping plume में क्या होगा, दो इन्वर्जन लेयर के बीच में ट्रैप होकर रह जाता है प्लूम, ना ही तो ये ऊपर जा सकेगा ना ही नीचे जा सकेगा। तो ये नीचे एक इन्वर्जन लेयर है, ऊपर एक इन्वर्जन लेयर है, इसके बीच में, क्योंकि यहाँ पे बढ़ा फिर बढ़ा फिर बढ़ा, मतलब टेम्परेचर घटा फिर बढ़ा फिर टेम्परेचर घटा फिर टेम्परेचर बढ़ा, इस तरह का अगर सिनेरियो है तो उस केस में ऐसा देखने को मिलता है। इस केस में क्या है, एक टाइम तक तो बढ़ रहा था फिर घटना शुरू हो गया, तो इसलिए इन्वर्जन लेयर यहाँ पे बनता है। ठीक है, तो सभी कंडीशन समझ गए। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन पे। क्या बोल रहा है, this is a type of plume which have wavy character. अभी हमने देखा था वेवी कैरेक्टर किसका होता है, लूपिंग प्लूम का। ये किसमें होता है, लूपिंग। पूछा कौन सा हमसे, fanning. Type of plume which has cone like shape, मैंने क्या बताया किसमें होगा, कोनिंग प्लूम में होगा, ये होगा कोनिंग में। Type of plume emitted under extreme inversion condition, कौन सा है, फैनिंग। तो मैंने अभी बताया था फैनिंग किसमें होगा, एक्सट्रीम इन्वर्जन कंडीशन में होगा, यहाँ पे लिखा था एक्सट्रीम इन्वर्जन कंडीशन में। और इसमें कैसे मूव करता है ये, हॉरिजॉन्टली ओनली, हॉरिजॉन्टली, क्योंकि ना तो ये ऊपर जा सकता है, क्योंकि क्या हो रहा है देखो, टेम्परेचर ऊपर जाने पे बढ़ रहा है, किसका, एयर का, और ये घटना चाह रहा है, तो ये दोनों आपस में इंटरेक्ट करते हैं, तो इसलिए ना तो ये प्लूम ऊपर जा सकता है और ना ही प्लूम नीचे आ सकता है, तो ये लेटरली मूव करता है, इसलिए ये हॉरिजॉन्टली ही सिर्फ मूव करता है। एक्सट्रीम इन्वर्जन कंडीशन में कौन सा होता है, fanning. It is the condition where plume is caught between the inversion. Caught between inversion का कौन सा कंडीशन है, ट्रैपिंग। तो ये किसका एग्जांपल है, ट्रैपिंग का। ठीक है, तो सारे टाइप हमने डिस्कस कर लिए यहाँ पे, कोई भी क्वेश्चन आता है now you can easily solve. For the determination of particulate matter in air using high volume air sampler, which of the following correction have been have to be done for the estimation of volume of air sample? तो पार्टिकुलेट मैटर को पीएम को सैंपल करने के लिए या फिर फाइंड करने के लिए दो प्रकार की सैम्पलर यूज की जाती है, हाई वॉल्यूम सैम्पलर और low volume sampler. High volume sampler generally more than 1500 metre cube air को अपने अंदर कैप्चर कर सकता है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये है हाई वॉल्यूम सैम्पलर का एक क्रॉस सेक्शन। इसमें क्या होता है, यहाँ से एयर आता है और एयर यहाँ से इंटरैप होता है, ये यहाँ पे फिल्टर लगा हुआ है, एयर यहाँ पे इंटरैप हुआ तो यहाँ पे जितने भी पार्टिकुलेट मैटर हैं, जो छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, वो यहाँ पे ट्रैप हो जाएंगे फिल्टर में, और एयर यहाँ से क्लीन होकर फिर ये एग्जॉस्ट होकर बाहर आ जाएगा। तो और जितने यहाँ पे पार्टिकल यहाँ पे कलेक्ट हुए हैं उसको हम मेजर करके रिपोर्ट कर सकते हैं कि ये इसका अमाउंट है। तो हाई वॉल्यूम में जनरली 1500 तक और लो में up to 24 metre cube volume तक कैप्चर होता है। तो कह रहे हैं which of the following correction have to be done. Correction इसमें कौन कौन सा होता है, टेम्परेचर का करेक्शन होता है और प्रेशर का करेक्शन होता है। टेम्परेचर करेक्शन, क्योंकि टेम्परेचर के साथ क्या होता है, प्लूम्स ऊपर की तरफ लिफ्ट होते हैं और प्रेशर की वजह से इसकी डेंसिटी बढ़ जाती है, तो इसलिए ये दो करेक्शन अप्लाई करना जरूरी होता है। वेलोसिटी और ह्यूमिडिटी का कोई करेक्शन नहीं होता। Next is in a bridge curtain wall is used. कोई भी ब्रिज है इसमें कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस कंपोनेंट से क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए ये ब्रिज का एक क्रॉस सेक्शन है, जहाँ से ब्रिज स्टार्ट होता है दोनों ही साइड में ऐसे पहले वॉल लगाया जाता है। ये वॉल का काम क्या होता है, इसके पीछे जो भी सॉइल है उसको ये रिटेन करके रखता है और वाटर को प्रॉपरली पाथ भी प्रोवाइड करता है ताकि वो कन्फाइंड होके इतने विड्थ से लेके इतने विड्थ से लेके इतने विड्थ में नैरोड हो जाए। तो इसका काम दोनों इधर के सॉइल को भी प्रोटेक्ट, रिटेन करके रखना और वाटर को गाइड करके इतने विड्थ में ले आना। तो ये हो गया wing wall, this is called wing wall. दोनों तरफ फ्लैंकिंग पोर्शन जो है। और कर्टेन वॉल क्या होता है, ये यहाँ पे जब ये डाउन स्ट्रीम साइड में अप स्ट्रीम साइड में यहाँ पे इस तरह से होता है कर्टेन वॉल। तो कर्टेन वॉल का काम क्या है, स्कोर प्रोटेक्शन। तो ये स्कोरिंग से प्रोटेक्शन करता है कर्टेन वॉल। और ये क्या करता है, ये है पैरापेट, रिटेन शोल्डर फील। तो ये पैरापेट वॉल क्या करता है, शोल्डर फील को रोकता है। और ये विंग कैप हो गया, इंटरलॉकिंग जॉइंट हो गया, और ये हो गया partition wall, this is partition wall. ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन पे। Curtain wall is used. Curtain wall का काम क्या है, अभी हमने देखा कर्टन वॉल यहाँ पे प्रोवाइड होता है, इसका काम है स्कोरिंग को रोकना, तो protect as a protection against scouring action of stream. ठीक है, सोलर रेडिएशन से नहीं, डाइवर्टिंग फ्लड वाटर से भी नहीं, करेक्टिंग इंटरमीडिएट सपोर्ट भी नहीं। नेक्स्ट है which of the following is are the ideal bridge site characteristics. Ideal bridge site के लिए क्या होना चाहिए, तो ये तो कॉमन क्वेश्चन है। आइडियल ब्रिज साइट किसको बोलेंगे, जहाँ पे रिवर किसमें हो, स्टीडी रिजाइम में हो। स्टीडी हो मतलब डिस्चार्ज, वेलोसिटी ये सब टाइम के साथ चेंज नहीं हो रही हो, सेम वेलोसिटी सेम डिस्चार्ज का हो, ताकि हम जिसके लिए डिजाइन करें वही मेंटेन रहे, तो स्टीडी रिजाइम में हो पहला। दूसरा क्या कहता है कि the stream should be well defined and narrow as possible, बिल्कुल सही, ताकि जितना नैरो होगा उतनी ही ब्रिज की विड्थ कम होगी। नेक्स्ट है there should be confluence of large tributary in the vicinity of the bridge. नहीं, अगर कई सारे, मान लो ये रिवर है, इससे कई सारे ट्रिब्यूटरी आके यहाँ पे अगर मिल रहे हैं, अगर यहाँ पे हमें ब्रिज बनाना है तो यहाँ पे अगर हम ब्रिज बनाना चाह रहे हैं और यहाँ पे कई सारे ट्रिब्यूटरी आके मिल रहा है, तो क्या होगा, इससे वाटर का लेवल बहुत बढ़ जाएगा और वाटर लेवल बढ़ने से ब्रिज की लेंथ भी बढ़ जाएगी, रिवर की विड्थ भी बढ़ जाएगी, तो इसलिए ये ऑप्शन इनकरेक्ट है। Next is free board in a bridge is the vertical distance between. Again it's a very simple question. Free board क्या होता है, free board is the H F L and crown का लोएस्ट पॉइंट, क्राउन का लोएस्ट पॉइंट और एच एफ एल के बीच की दूरी को बोलते हैं फ्री बोर्ड। फ्री बोर्ड किसके लिए होता है, फ्लक्चुएशन के लिए, कि अनफॉर्चुन वेव कैरेक्टर अगर कुछ बनता है या फिर कुछ भी ऐसा अनफॉर्चुन इंक्रीज होता है लेवल में, तो उसको काउंटरेक्ट करने के लिए फ्री बोर्ड प्रोवाइड किया जाता है। Which of the following are the examples of abutment without wing wall? क्या ऐसा अबटमेंट, अबटमेंट क्या होता है, शुरू में और लास्ट में, ब्रिज के स्टार्टिंग में और एंड में अबटमेंट वॉल्स होते हैं।
The end support of a bridge is called abutment. अब कह रहा है इसमें से कौन सा अबटमेंट है जिसमें विंग वॉल ऐसे नहीं लगा, फ्लैंक एंड पोर्शन में नहीं लगा होता है। देखिए विंग वॉल कैसा भी हो सकता है, स्ट्रेट भी हो सकता है, स्प्लेट भी हो सकता है, मतलब स्ट्रेट भी ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, या फिर रिटर्निंग टाइप भी हो सकता है। और जितने अब जो अबटमेंट विदाउट विंग वॉल है उसमें से एक है बॉक्स, एक है टी और एक है आर्च, एक होता है बरीड अबटमेंट, बरीड अबटमेंट। तो ये चार टाइप के ऐसे अबटमेंट होते हैं जिसमें विंग वॉल की जरूरत नहीं पड़ती है। विंग वॉल का मैंने यूज़ बताया था, विंग वॉल यूज़ होता है वाटर को गाइड करने के लिए ताकि विड्थ और नैरो हो जाए। दूसरा कि जो विंग वॉल से पीछे जो सॉइल है उसको रिटेन करने के लिए ताकि वो रिवर में फॉल ना हो। Which of the following are the example of river training work. River training work की जरूरत कब पड़ती है कि रिवर को जैसा होना चाहिए अगर वो वहाँ पे उस तरह से बिहेव नहीं कर रही है तो उसको हम ट्रेन करते हैं ताकि as per our requirement river से हमें जो चाहिए या फिर रिवर से हम जो वहाँ पे चाह रहे हैं कि ऐसा होना चाहिए रिवर के साथ यहाँ पे, वो हम उसको उस तरह से उसको ट्रेन करते हैं। और फिर चाहे वो डेप्थ हो, चाहे उसकी क्रॉस सेक्शन हो, चाहे उसकी वाटर लेवल हो, चाहे जो भी हो, डिस्चार्ज हो, तो उस वहाँ पे हम रिवर को ट्रेन करते हैं। दैट मीन्स उसकी प्रॉपर्टी के साथ हम चेंज करते हैं, प्रॉपर्टी को उसको चेंज करने की कोशिश करते हैं। इसके लिए बहुत सारे स्ट्रक्चर्स कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं। देखते हैं एक एक करके कि कौन कौन सा स्ट्रक्चर इसके लिए कंस्ट्रक्ट किया जाता है। तो देखिए जनरली रिवर ट्रेनिंग वर्क तीन टाइप के होते हैं, हाई हाई वाटर लेवल या फिर हाई वाटर ट्रेनिंग जिसे हम कहते हैं, मीन वाटर ट्रेनिंग और low water training. High water training कब यूज़ करते हैं? जब वाटर का लेवल बहुत ही हाई होता है। तो इस केस में हमें क्या करना पड़ता है, सिर्फ फ्लड के लिए। जब वाटर का लेवल बहुत हाई है तो सिर्फ फ्लड कंट्रोल के लिए हमें प्रोवाइड करना है। तो फ्लड कंट्रोल के लिए हम क्या जनरली कंस्ट्रक्ट करते हैं, डाइक या लेवीज, डाइक या जिसे हम एम्बैंकमेंट कहते हैं, ये कंस्ट्रक्ट करते हैं। अगर मीन वाटर की बात करें तो मीन वाटर में क्या होगा, वाटर मीन डेप्थ पे है, ना तो बहुत ज़्यादा पानी है ना ही बहुत कम पानी है, मीडियम पानी। उस केस में हमें क्या चाहिए कि ठीक है सिर्फ रिवर अपना शेप मेंटेन करके रखे और सेडिमेंट डिपॉजिट ना हो। तो वो कंडीशन में क्या करते हैं हम कि no sediment deposit, no sediment deposit. तो उस केस में हम ये देखते हैं कि कोई सेडिमेंट डिपॉजिट ना हो और गुड शेप में मेंटेन रहे। थर्ड आता है लो लो वाटर। जब रेनी सीजन ना हो, समर सीजन के टाइम पे अगर वाटर का लेवल बहुत कम हो गया तो पानी कम हो गया तो उस केस में हम वाटर के लेवल को बढ़ाते हैं ताकि वाटर का जहाँ पे रिक्वायरमेंट है वहाँ पे कम्प्लीटली फुलफिल हो सके। तो उस केस में हम ग्रोइनेस प्रोवाइड करते हैं या फिर स्पर्श प्रोवाइड करते हैं, ये सब प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, टोटल अगर हम सभी टाइप की बात करें जो जो यूज़ होते हैं तो मैं आपको एक एक करके यहाँ पे बता देता हूँ। मार्जिनल एम्बैंकमेंट जिसे हम कहते हैं, मार्जिनल एम्बैंकमेंट यूज़ होता है जिसका दूसरा नाम लेविस भी है।
एक तो ये यूज़ करते हैं। इम्बैंकमेंट दोनों साइड से रिवर के रिवर यहाँ से फ्लो हो रहा है तो दोनों साइड से कुछ डिस्टेंस तक हम क्या करते हैं, जि, जितने डिस्टेंस तक हमें प्रोटेक्ट करना है सराउंडिंग एरिया को, हम दोनों साइड से एम्बैंकमेंट बना देते हैं हाई राइज, ताकि इसका एरिया इसके आगे ना जा पाए, ताकि इसके बगल में जो भी एरिया उसको प्रोटेक्ट किया जा सके। इसको बोलते हैं मार्जिनल एम्बैंकमेंट या फिर लेवाइज। दूसरा है गाइड बैंक, दूसरा है गाइड बैंक। गाइड बैंक कहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पे हमें कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर बनाना है, जैसे डैम बनाना है, वियर बनाना है, बैराज बनाना है, तो वहाँ पे हम रिवर की विड्थ को कंस्ट्रक्ट कर देते हैं, नैरो कर देते हैं, काफ़ी नैरो। तो उस नैरो करने के लिए, रिवर की विड्थ को नैरो करने के लिए हम गाइड बैंक कर यूज़ करते हैं। तो गाइड बैंक एक स्ट्रक्चर होता है, इससे हम रिवर की विड्थ को कंट्रोल करके बहुत ही कम विड्थ का बना देते हैं, ठीक है। इस तरह से गाइड बैंक होता है, तो ये इसे कहते हैं गाइड बैंक। तो ये जनरली जहाँ पे हैवी स्ट्रक्चर्स बनाने होते हैं, क्रॉस ड्रेनेज, क्रॉस स्ट्रक्चर्स, वहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि डैम हो गया, वियर, बैराज, इन सब जगहों पे। तीसरा जो यूज होता है ग्रोयंस। ग्रोयनेस हमने अभी डिस्कस किया, ग्रोयनेस या फिर स्पर्स यूज करते हैं। ग्रोयनेस क्या करता है, इम्बैंकमेंट को प्रोटेक्ट करता है, रिपेलिंग भी हो सकता है, अट्रैक्टिंग भी हो सकता है। तो ये क्या करता है, वाटर लेवल को यहाँ से इम्बैंकमेंट को प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि वाटर फ्लो को इधर की तरफ ट्रांसफर कर देता है, वो सेंटर की तरफ। दोनों तरफ से अगर लगाते हैं तो इधर की फ्लो को इधर की तरफ लाएगा, इधर की फ्लो को इधर की तरफ, ताकि वाटर यहाँ से ना टकरा के बल्कि इधर की तरफ आ जाए, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं ग्रोयन, ग्रोइनेस या फिर स्पर्स। नेक्स्ट है artificial cut off. Artificial cut off, artificial cut off और कौन कौन सा है, पहले मैं सारा लिख देता हूँ इधर। आर्टिफिशियल कट ऑफ के बाद है pitching, pitching and launching apron, ये भी यूज होता है लॉन्चिंग एप्रन। नेक्स्ट है island, pitched island, pitched island और सिल्स, बैंडलिंग, ये सब यूज होता है रिवर ट्रेनिंग के लिए। मैंने सभी का नाम यहाँ पे लिख दिया। अब इसमें क्या क्या पूछा है क्वेश्चन पहले ये देख लेते हैं। कट ऑफ बिल्कुल यूज होता है, कट ऑफ मैंने अभी लिखा है, artificial cut off, artificial cut off का यूज होता है। आर्टिफिशियल कट ऑफ क्या होता है, जब रिवर मेंडरिंग पोजीशन में पहुंच जाता है, जब रिवर सीधा ना चल के <coughs> कर्व पाथ में या फिर एस शेप का हो जाए, उस केस में कट ऑफ को यूज करके हम रिवर को, रिवर की लेंथ को कम करते हैं। मान लीजिए रिवर ऐसे ऐसे ट्रेवल कर रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, कट ऑफ प्रोवाइड करते हैं, जो कि यहाँ से यहाँ पर डायरेक्टली इसको कनेक्ट कर देता है। तो क्या होगा, ये क्या करेगा, वाटर यहीं से डायरेक्टली यहाँ पे आ जाएगा इस रिवर में, तो ये इतना लेंथ, इतना लेंथ कम हो जाएगा। तो इस तरह से हम कट ऑफ प्रोवाइड करते हैं, आर्टिफिशियल कट ऑफ। तो यहाँ पे पहले कोई रिवर नहीं था, बट हम यहाँ पे हमने मैनुअल कैनाल यहाँ पे, मैनुअल चैनल यहाँ पे कंस्ट्रक्ट कर दिया, जिसकी वजह से वाटर यहाँ से यहाँ जाने लगा। तो एक टाइम आता है कि रिवर अपने आप ये शेप ले लेता है, ठीक है। तो cut off always reduces the length of the stream, whereas meandering always increases the length of the river.
तो कट ऑफ हो गया, एम्बैंकमेंट हमने अभी डिस्कस किया है, पर स्पर्स हमने अभी डिस्कस किया, ये तीनों के तीनों इसमें सही है। Next is classification of the bridge, ये बहुत बार पूछा जाता है, मैं आपको सभी की सभी वैल्यू इसमें से बता देता हूँ। ब्रिज की classification as per the length, length से कैसे डिफाइन करते हैं। अगर लेस देन सिक्स मीटर हो तो उसको बोलते हैं कलवर्ट, क्या बोलते हैं, कलवर्ट। अगर लेस देन सिक्स मीटर है तो, अगर लेस देन थर्टी मीटर है, सिक्स से ज़्यादा है बट थर्टी मीटर से कम है तो उसको बोलेंगे स्मॉल ब्रिज। अगर थर्टी टू सिक्सटी डिग्री है, सॉरी सिक्सटी मीटर है, थर्टी टू सिक्सटी मीटर, तो उसको बोलेंगे माइनर, माइनर ब्रिज। अगर लेस देन वन ट्वेंटी है तो उसको बोलेंगे मेजर। अगर ग्रेटर देन वन ट्वेंटी है तो उसको बोलेंगे लॉन्ग स्पैन ब्रिज। ठीक, तो सिक्स मीटर से कम culvert, thirty metre, six to thirty metre small, thirty to sixty minor, sixty to one twenty major, more than one twenty long span bridge. ठीक है, आप देखते हैं question, bridge is classified major bridge, तो मेजर कब बोलते हैं, लेस देन वन ट्वेंटी, तो इन बिटवीन थर्टी टू वन ट्वेंटी, इसमें एक ऑप्शन में यही है, तो आपको सिर्फ अपर रेंज देखना है कि वन ट्वेंटी है तो one twenty. Pontoon is an example of, pontoon किसके लिए होता है, इसको बोलते हैं हम, इसको बोलते हैं, ये क्या होता है, सिलेंड्रिकल शेप का टेम्पररी स्ट्रक्चर होता है जिसके ऊपर हम कंस्ट्रक्ट करके टेम्पररी ब्रिज बनाते हैं कुछ भी काम करने के लिए, टेम्पररी कंस्ट्रक्शन के लिए, टेम्पररी कॉफर डैम बनाने के लिए। इस तरह का सिलेंडर आप सभी ने देखा होगा रिवर में, तो ये टेम्पररी ब्रिज की तरह वर्क करता है, तो it is a temporary bridge. और ये स्टील के बॉल्स होते हैं, स्टील के बॉल्स होते हैं, इसके ऊपर से ये इस तरह से रखा होता है, तो ये फ्लोट होता है। Golden bridge in Gujarat which connects the Ankleshwar to Bharuch is a, तो अंकलेश्वर से भरूच के लिए बहुत पुराना ब्रिज है, आज का ब्रिज नहीं है, इसे 1881 में ही फाइनल किया गया था, ब्रिटिश के टाइम पे इसको बनाया गया था। उस समय नाम था इसका Narmada bridge, the original name is Narmada bridge. उस समय ब्रिज नहीं हुआ करता था ज़्यादा, तो उस समय बनाया गया था, उस समय के बहुत पॉपुलर ब्रिज था। अब इसको मॉडिफाई किया गया है, बहुत अच्छा बनाया गया था। अब ये किस मैकेनिज्म पे बेस्ड है, तो ये बैलेंस्ड कैंटिलीवर टाइप ब्रिज है। बैलेंस्ड कैंटिलीवर टाइप कैसा है कि बीच में तो सपोर्ट है और दोनों साइड से हैंग है। इसी मैकेनिज्म पे एक बेस्ड है बिहार में महात्मा गांधी सेतु गंगा रिवर पे, तो यहाँ पे सपोर्ट है और दोनों तरफ से बैलेंस्ड कैंटिलीवर, तो ठीक है इस तरह से, और ये दोनों आपस में कनेक्टेड होते हैं।
तो इस तरह का ब्रिज होता है balanced cantilever type bridge. Next है ranging of a survey line means. Ranging means क्या होता है? रेंजिंग कब करते हैं? जब हमें एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक देखना होता है ताकि एक सर्वे लाइन को हम कंस्ट्रक्ट कर सकें, तो उसे हम बोलते हैं रेंजिंग करना। तो placing a line on the ground along the shortest distance between two points. Reciprocal ranging कब करते हैं हम? जब stations are far apart and intervisible. मान लो कोई बीच में हिल है और यहाँ से यहाँ तक हमें रेंजिंग करनी है, यहाँ से यहाँ तक हमें रेंजिंग करनी है, तो रेसिप्रोकल रेंजिंग की बात कर, रेसिप्रोकल लेवलिंग नहीं है, कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे रेंजिंग है। Reciprocal levelling is different and reciprocal levelling, uh, ranging is different. Reciprocal ranging का दूसरा नाम है indirect ranging, indirect ranging. Reciprocal levelling क्या होता है कि जब फार अपार्ट हो और एक्सेसिबल नहीं हो, ठीक है, तो वो होता है levelling. But ranging is different. Ranging की फार अपार्ट भी हो और विजिबल भी नहीं हो, तो हम उस केस में हम करते हैं इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट रेंजिंग, जिसका दूसरा नाम होता है रेसिप्रोकल रेंजिंग। इस केस में क्या करते हैं, यहाँ से पहले यहाँ को रेंज करते हैं, फिर यहाँ से यहाँ को रेंज करेंगे, फिर यहाँ से यहाँ तक पहुँचेंगे। तो इस तरह से हम रेंजिंग करते करते आगे तक पहुँचते हैं। तो this is called reciprocal ranging when stations are far apart and not intervisible. So do not confuse with reciprocal ranging and reciprocal leveling. These two are different. Which of the following are the examples of cumulative? Cumulative error कौन सा होता है? जो एरर क्यूमुलेट होता जाए, एक ऐड होता जाए और बाद में एक बहुत बड़ा एरर बन जाए। तो देखिए chain is shorter than the designated length, सही बात है, अगर लेंथ कम है तो एरर जो भी हो, प्लस हो माइनस हो, वो बढ़ता ही जाएगा हमेशा। मतलब अगर कम मेजर कर रहा है कोई डिस्टेंस को तो हर बार जितनी बार भी हम चेन से मेजर करेंगे डिस्टेंस हर बार कम कम उतना कम कम मेजर ही करेगा और लास्ट में वो ऐड होके काफ़ी बड़ा एरर बन जाएगा। सो दिस इज क्यूमुलेटिव, चाहे शॉर्टर हो चाहे लॉन्गर हो, कोई भी हो फर्क नहीं पड़ता, but this both are will be cumulative type error. Sag of a chain, अगर चेन में सेगिंग आ रही है हर बार तो सेगिंग भी हमेशा एक क्यूमुलेटिव इंड्यूस करेगा, क्योंकि नेगेटिव सेगिंग हमेशा नेगेटिव करेक्शन ही इंड्यूस करेगा, नेगेटिव और पॉजिटिव एरर ही इंड्यूस करेगा, इसलिए हम इसको कभी भी पॉजिटिव सैग नहीं प्रोवाइड कर सकते। पॉजिटिव सैग कभी भी हो ही नहीं सकता, क्योंकि सैग हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा, ग्रेविटी के डायरेक्शन में होगा। सो इसीलिए ये हमेशा क्यूमुलेटिव ही होगा। Variation in pull is not a cumulative, because pull क्या है, पुल हम अप्लाई करते हैं, तो जो स्टैंडर्ड पुल है हो सकता है उससे हमने किसी बार कम अप्लाई कर दिया हो, किसी बार ज़्यादा अप्लाई कर दिया हो, तो pull is not in our control. Pull may be higher than the designated pull also or lower than the designated pull also. That's why it is not, it is, but it is compensating type. ये कौन सा टाइप का है? कंपेंसेटिंग। ये कैसा है? कंपनसेट। तो ये कंपनसेट भी कर सकता है, अगर किसी बार हमने ज़्यादा पुल अप्लाई किया और एक और बार हमने अगर कम पुल अप्लाई किया तो आपस में एक दूसरे को कंपनसेट करके कम करेंगे, तो इसलिए this is compensating type and these two are cumulative type. That's why 1 and 2 is correct answer. Which of the following statement are true for magnetic declination? Declination क्या होता है? True bearing ट्रू नॉर्थ और ये हो गया मैग्नेटिक नॉर्थ। इन दोनों के बीच में जो एंगल होता है इसको बोलते हैं डिक्लिनेशन, ठीक है। इन दोनों के बीच का एंगल डिक्लिनेशन कहलाता है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो क्या कह रहा है, it is the horizontal angle between the true meridian and magnetic meridian, right. It is horizontal angle not vertical angle. Vertical angle गलत। The declination can be eastward, बिल्कुल, क्योंकि ये इधर मेजर होगा या फिर इधर मेजर होगा, तो या तो ये इस मैग्नेटिक मेरिडियन ट्रू मेरिडियन से इस तरफ को होगा या फिर इस तरफ को होगा, तो नॉर्थवर्ड और साउथवर्ड नहीं हो सकता। The process of rotating the telescope about the vertical axis, ये बहुत बार पूछा जाता है। अब इसमें आपको ध्यान क्या रखना है कि वर्टिकल एक्सिस के अबाउट अगर घुमा रहे हैं हम और टेलीस्कोप को पॉइंट करने के लिए इन डिफरेंट डायरेक्शन, तो उसको हम क्या बोलते हैं, मतलब कि ये एक्सिस है और ये आपका थियोडोलाइट है, तो आप इसको ऐसे घुमा रहे हो कि एक बार यहाँ से देखो, फिर यहाँ पे देखो, फिर आप यहाँ से इधर देख रहे हो। तो इसको अगर आप हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में घुमा रहे हो, वर्टिकल एक्सिस पे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, हॉरिजॉन्टल प्लेन में, तो उसको हम क्या बोलेंगे, स्विंगिंग। और अगर आप वर्टिकल डायरेक्शन में उसको रोटेट कर रहे हो, ताकि आप हॉरिजॉन्टल प्लेन में कोई भी मूवमेंट नहीं हो रहा है, बल्कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट आप उसको रोटेट कर रहे हो वर्टिकल प्लेन में, तो वो क्या कहलाता है, ट्रांजिटिंग। और ये ट्रांजिटिंग कब करते हैं, सेम लोकेशन से बैक साइड लेने के लिए। फोर साइड हमने लिया और अभी बैक साइड लेना है तो ट्रांजिटिंग का यूज करते हैं। स्विंगिंग किसके लिए, डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में। अभी हमने यहाँ पे मान लो हमने इंस्ट्रूमेंट को लगा रखा है, एक रीडिंग यहाँ पे लेनी है, एक रीडिंग यहाँ पे लेनी है, एक रीडिंग यहाँ पे लेनी है। तो पहले तो हम यहाँ साइड करेंगे, फिर इसको यहाँ पे स्विंग करेंगे, फिर इसको यहाँ पे स्विंग करेंगे। So this process from coming from this point to this point is called swinging, coming from this point to this point is called swinging. But अगर यहाँ पे अगर हम खड़े हैं, एक पॉइंट यहाँ पे और एक इसके पीछे बेंच मार्क पे मुझे बैक साइड लेना है, तो हम क्या करेंगे, पहले हम फोर साइड लेंगे और फिर इसको ट्रांजिट करके इधर की तरफ लाएँगे ताकि उसी पॉइंट से बैक साइड भी ले सके। तो दिस इज कॉल्ड ट्रांजिटिंग। दोनों में फर्क समझ गए। चलिए आगे चलते हैं। Next, which of the following statement is true for method of reiteration. Angle measure करने के, हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर करने के दो पॉपुलर मेथड है, मेथड ऑफ रीइटरेशन और मेथड ऑफ रिपीटेशन। तो रिपीटेशन कब यूज करते हैं, रिपीट नाम से ही क्लियर है कि हम एक ही एंगल को बार बार मेजर करते हैं। Whenever the accuracy requires is high, accuracy बहुत ज़्यादा हाई चाहिए तो सेम एंगल को हम बार बार मेजर करते हैं, उसको बोलते हैं मेथड ऑफ रिपीटेशन, ठीक है। और रीइटरेशन क्या होता है कि अगर एक ही स्टेशन से बहुत सारे एंगल मेजर करने हो तो उसको हम बोलते हैं रीइटरेशन। उसको हम रीइटरेशन, रीइटरेशन में हम क्लोजिंग ऑफ होराइजन करते हैं लास्ट में।
Closing of horizon. Last में हम होराइजन को क्लोज करते हैं और जो भी एरर आता है 360 से पहले उसको हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं सभी एंगल पे इक्वल इक्वल। तो रिपीटेशन और रीइटरेशन दोनों ही हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर करने के। अब इसमें देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा है, कह रहा है कि कौन सा इसमें से करेक्ट है रीइटरेशन के लिए। This method is useful when more number of angles are to be measured at a point. बिल्कुल सही। रीइटरेशन कब यूज करेंगे? जब एक ही स्टेशन पे आप खड़े हो यहाँ पे और यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे आपको सभी एंगल मेजर करने हो तो आप रीइटरेशन यूज करोगे। एक एंगल यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर लास्ट में फिर आप क्या करोगे, इसको घुमा के यहाँ से वापस टर्न करके आप यहाँ पे ले आओगे, ताकि इसको बोलते हैं क्लोजिंग, जो हमने अभी देखा था क्लोजिंग ऑफ होराइजन, तो इसको बोलते हैं reiteration. The horizontal angle is measured a number of times and the average value is taken. नहीं, ये किसमें लिया जाता है? अभी दूसरा मेथड था रिपीटेशन में किया जाता है। ये एक ही एंगल को बार बार लिया जाता है ताकि सारे एरर खत्म हो जाए और एक्यूरेट एंगल मिले, तो उसे बोलते हैं रिपीटेशन। तो when a very good accuracy is required for a given angle then repetition method is used. और बहुत सारे एंगल मेजर करने हैं एक ही स्टेशन से, then you will go for reiteration. आगे चलते हैं। Direct method of levelling is also known as, this is very simple, spirit levelling. Levelling के टाइप से क्वेश्चन आते ही रहते हैं, तो आप इसको जरूर एक बार रिवीजन कर लें एग्जाम से पहले। क्या बोला है इसमें? बैरोमेट्रिक लेवलिंग क्या होता है? जिसमें हम बैरोमीटर को यूज़ करते हैं, प्रेशर डिफरेंस को मेजर करते हैं और उससे को यूज़ करते हैं हम एलिवेशन को फाइंड करने के लिए, वर्टिकल एलिवेशन को फाइंड करने के लिए। हिप्सोमेट्रिक में क्या करते हैं? बॉइलिंग टेम्परेचर को मेजर करते हैं, क्योंकि हाइट के साथ बॉइलिंग टेम्परेचर घटता है, तो हिप्सोमेट्री में बॉइलिंग ऑफ लिक्विड्स को हम यूज़ करते हैं एलिवेशन फाइंड करने के लिए। बैरोमेट्रिक में प्रेशर को यूज़ करते हैं। हाइड्रोग्राफिक लेवलिंग कुछ नहीं होता। स्प्रिट लेवलिंग जो हम डम्पी लेवल से करते हैं, तो डायरेक्ट लेवलिंग का दूसरा नाम है spirit levelling. Hill is obstacle to, hill है यहाँ पे, तो ये किस किस को, अब मान लो यहाँ से हम ना तो अब एक स्टेशन इधर है और एक स्टेशन आप इधर खड़े हो, तो ना तो आप इधर से देख सकते हो और ना ही इधर से इधर आप रेंजिंग रॉड लगा सकते हो, ना ही इधर से आप रेंजिंग कर सकते हो और ना ही चेनिंग कर सकते हो। So hill is obstruction to both ranging and chaining. अब मान लेते हैं यहाँ पे हिल ना होके अगर रिवर है, अगर हिल नहीं होके यहाँ पे क्या है, <coughs> यहाँ पे रिवर है, तो ये किसके ऑब्स्ट्रक्शन में है? तो it is only obstruction to chaining but not ranging. अगर हिल है तो चेनिंग तो हम नहीं कर सकते, पानी में हम कैसे करेंगे, यहाँ पे ये तो रिवर है, तो चेनिंग तो हम नहीं कर सकते, बट रेंजिंग हम आराम से कर सकते हैं। तो अगर रिवर दिया हो तो obstruction to chaining only, not to ranging, but अगर हिल है तो दोनों में, तो ये याद रखें आप। With the fall of temperature sensitivity of bubble tube, ये क्वेश्चन भी बहुत पॉपुलर है, बहुत बार पूछा जाता है। देखते हैं सेंसिटिविटी किन किन बातों पे डिपेंड करती है, किस किस के प्रोपोर्शनल है और किस किस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो इसको आप याद रखें। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल जिस चीज़ के है वो मैं पहले इधर लिख देता हूँ। डायरेक्टली किस किस का है, पहला है रेडियस, दूसरा है लेंथ, तीसरा है डाया ऑफ द ट्यूब, और इनवर्सली किस किस के है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे लिख के बता रहा हूँ। इनवर्सली किस किस के है? विस्कोसिटी के, विस्कोसिटी या फिर टेम्परेचर बोल लो, और दूसरा रफनेस के। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है? रेडियस, लेंथ एंड डाया। तो ये पैरामीटर में के साथ क्या होगा? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा क्या? Sensitivity of bubble tube. Inversely किसके साथ? विस्कोसिटी या टेम्परेचर या फिर रफनेस के साथ। अब आते हैं क्वेश्चन पे, कह रहा है कि sensitivity of bubble tube fall in temperature, temperature fall हो रहा है तो जाहिर सी बात है टेम्परेचर के साथ क्या होगा? इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, तो ये इंक्रीज होगा। क्यों होगा? क्योंकि टेम्परेचर फॉल हुआ तो विस्कोसिटी, विस्कोसिटी क्या होगा? घटेगा। विस्कोसिटी घटा तो <clears throat> ये इंक्रीज हुआ। डिक्रीजेज नहीं, रिमेन अफेक्टेड नहीं, कांट से नहीं। चलिए आगे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है आज का हमारा, which of the following statement are true for rise and fall method. Levelling के दो पॉपुलर मेथड हैं, rise and fall method and height of instrument method. देखते हैं क्या कह रहा है। It provides a check on reduce level of intermediate location. बिल्कुल सही, इंटरमीडिएट लोकेशन पे कौन चेक प्रोवाइड करता है, क्वेश्चन में बहुत बार आता है, तो सिर्फ और सिर्फ rise and fall method. Height of instrument method check provide नहीं करता, but rise and fall method intermediate location पे भी चेक प्रोवाइड करता है by simply comparing summation of rise minus summation of fall से, ठीक है। इससे दूसरा है it is less accurate than height of instrument method, नहीं। It is quicker and less tedious for large number of intermediate site, नहीं। लेस टीडियस नहीं है, large number of intermediate site हो तो ये ज़्यादा टीडियस हो जाता है, क्योंकि हर एक के लिए राइज एंड फॉल फाइंड करना पड़ता है। तो अगर large number of intermediate site हो तो हम यूज़ करेंगे height of instrument method. So only one is correct. Thank you all, thanks for the watching. मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट करें नीचे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you all, see you in the next video. Thank you.